हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel school tuition Guruji में। आज हम बात करेंगे कार्यपत्रक बहत्तर की, जो कि 26 सितंबर के लिए जारी किया गया है। ये कॉमन Worksheet है कक्षा छः से आठ के बच्चों के लिए। यहाँ अपना बच्चे अपना नाम लिखेंगे या अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखेंगे। तो जब हम Worksheet को देखेंगे तो हम पाएंगे कि ये एक तरह से आपके हिंदी विषय से रिलेटेड Worksheet है, एक्टिविटी बेस्ड Worksheet है। तो इसमें क्या कहा गया है ज़रा देख लेते हैं। ये लिखता है, हम अपने कई वर्षों की यात्रा को धीरे धीरे ऐसे मशीनी युग में कदम रख चुके हैं जहां लगभग हर जगह हर कार्य में मशीनों का प्रयोग होता है। नीचे दो चित्र दिए गए हैं, इन ध्यान से देखिए, इनमें इनके नामों या उनसे जुड़े शब्दों के नीचे दी आकृति में लिखिए। तो करना क्या है, पहली चीज़ करना यह है आपको कि ये जो चित्र दिए हैं आपको, ठीक है, इनके नाम लिखने इन गोलों में, ठीक है। तो कुछ नाम मैं बताता हूँ आपको, कुछ आप खुद कीजिएगा। जैसे कि यह है नलका, है ना, ये है क्या आपका कुम्हार द्वारा कुम्हार द्वारा बर्तन तैयार करना, यह है सिलबट्टे पे चटनी पीसना यानी सिलबट्टा, यह है हथकरघा जिससे हाथ से कपड़े बनाते हैं, ठीक है बच्चों। अब इधर आ जाते हैं जरा, यह है आपका मिक्सर ग्राइंडर, ठीक है, ये ट्रैक्टर, ये आपकी सिलाई मशीन, ये इंजन, ठीक है ना। तो ये तो बात हुई आपकी चीज़ों की, और जो छूट गई हैं दो दो चीज़ें दोनों तरफ, वो आपको खुद अपने आप पता करके लिखनी है बच्चों। ये आपकी एक्टिविटी का एक पार्ट है, क्योंकि एक्टिविटी में आप अगर कुछ ना करें और हम सब चीज़ें बता दें तो एक्टिविटी एक्टिविटी नहीं रहती, थोड़ा बहुत आपको भी जो है करना चाहिए, ठीक है बच्चों। तो अब क्या कह रहा, अब आप इन शब्दों के चित्रों से जुड़े कुछ वाक्य बनाइए। तो अब आपको क्या करना है, इसे दो भागों में विभाजित कर दिया इसने। पहला भाग है मशीनी युग और दूसरा आ, मशीनी युग से पहले का भाग और दूसरा मशीनी युग। तो आपको क्या करना है कि ये जो चित्र के नाम लिखे थे यहाँ पे आपने, है ना, इनके ऊपर वाक्य बनाना है आपको। कुछ वाक्य मैं बना के दिखाता हूँ आपको, कुछ आप खुद बनाइएगा। जैसे नलके से पानी मिलता है, ठीक है, सिलबट्टे पर चटनी बनाते हैं, ठीक है, हथकरघे के द्वारा हाथ से कपड़ा बुनते हैं, ठीक है ना। कुछ इधर की साइड के बता देता हूँ, मशीनी युग के बता देता हूँ आपको। ट्रैक्टर से खेती की जाती है, सिलाई मशीन से सिलाई जल्दी हो जाती है, मिक्सर ग्राइंडर में जूस बड़ा अच्छा बनता है। तो ये तो कुछ हो गया आपके उदाहरण, ठीक है बच्चों। इसी तरह बाकी के भी उदाहरण आपको करने हैं और इसे ध्यान से कीजिएगा बच्चों। तो ये वीडियो आपकी कंप्लीट हो गई। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you.